सीएम Ashok Gaholt पहुंचे दिल्ली एयरपोर्ट। आपको बता दें कि सीएम 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे। 2 दिन से दिल्ली में राजनीतिक बैठकों में हिस्सा लिया था और सीएम कल चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहेंगे। आपको बता रहे सीएम Ashok Gaholt दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। जयपुर आने का उनका कार्यक्रम है और सीएम कल चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहने वाले हैं। सीएम Ashok Gaholt दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं और सीएम आपको बता दें कि 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे। आज दिल्ली में यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी के आवास पर बेहद अहम बैठक है और इसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी बुलाया गया था, लेकिन क्योंकि उनके जयपुर आने का कार्यक्रम था इसीलिए इस बैठक में वो नहीं मौजूद रह पाए और अब सीएम अशोक गहलोत दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। सीएम 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे। और आपको बता दें कि 2 दिन से दिल्ली में राजनीतिक बैठकों में हिस्सा लिया था और अब जयपुर के लिए रवाना हो रहे हैं, लेकिन कल सीएम अशोक गहलोत चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहेंगे। आपको बता दें सीएम अशोक गहलोत दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं और 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। सीएम अशोक गहलोत कल चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहेंगे। सीएम अशोक गहलोत दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। आज दिल्ली में आयोजित होने वाली बैठक में शामिल होने वाले थे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, लेकिन चूंकि उनके जयपुर आने का कार्यक्रम था इसीलिए उस बैठक में नहीं शामिल हो पाए। और अब कल आपको बता दें कि चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहेंगे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और इसी के चलते दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं सीएम गहलोत और आज 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे और इसी के चलते दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। और कल लोकसभा चुनाव 2019 के परिणाम घोषित किए जाएंगे और इसी के चलते मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जयपुर में ही मौजूद रहेंगे। सीएम अशोक गहलोत दिल्ली एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में राजनीतिक बैठकों में हिस्सा लेने पहुंचे थे और अब कल चुनाव परिणाम के दौरान जयपुर में ही मौजूद रहेंगे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। सभी की निगाहें 23 मई के नतीजों पर कल के लिए बिछी हुई हैं और कल चुनाव परिणाम के दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जयपुर में मौजूद रहेंगे और आज 12:15 की फ्लाइट से जयपुर के लिए रवाना होंगे और इसके लिए दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं।